आज मैं बनाने वाली हूँ बिल्कुल नए तरीके से नाश्ते की recipe, एकदम हेल्दी और टेस्टी नाश्ते की recipe है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने ले ली थी एक कटोरी मूंग की जो छिलके वाली दाल होती है वो ले ली थी और उसे दो से तीन घंटे के लिए मैंने भिगो दिया था। ये तो अच्छे से भीग गई है ये दाल, तो अब इसे ना मिक्सी के जार में डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को डाल लिया है। दो यहाँ पे बड़ी हरी मिर्च डाल दी है मैंने, क्योंकि मैं इसके अंदर लाल मिर्च का प्रयोग नहीं करूँगी। अब यहाँ पे मैंने एक इंच अदरक का टुकड़ा है उसे कट करके डाल देंगे। स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसे बिल्कुल फाइन पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दाल को पीस लिया है, एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे इसे। तो यहाँ पे ना जो पीसा था सारा पेस्ट मैंने निकाल लिया है दाल का। अब इसके अंदर डालेंगे गाजर ग्रेट करी हुई और शिमला मिर्च डाल देंगे। इससे ना गाजर से और शिमला मिर्च से ना अपना जो नाश्ता है ना और भी टेस्टी बन के आएगा और एकदम अंदर से ना एकदम सॉफ्ट बनेगा, बाहर से एकदम कुरकुरा सा बनेगा और बहुत ही हेल्दी नाश्ते की recipe है ये फ्रेंड्स। तो है ना सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से मैंने सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। और फ्रेंड्स ये जो वैसे भी हेल्दी है, ये फाइबर वाली दाल है, छिलके वाली, तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो यहाँ पे ना सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद में मैंने गैस पे एक पैन चढ़ा दिया है। पैन के अंदर ना एक चम्मच तेल डालेंगे और फिर यहाँ पे डाल देंगे तिल और एक कड़छी भर के ना इस तरह से बैटर के डालेंगे और हल्का सा इसे फैला देंगे चम्मच की सहायता से ही। इसी तरह से जितने भी पैन के अंदर आएंगे अपने नाश्ते उतने ही इसके अंदर बैटर भर के डाल देंगे। तो इस तरह से ना जो करछी की सहायता से बैटर डालेंगे और हल्के हाथों से इसे फैला देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से। तो यहाँ पे डालेंगे इसके ऊपर पनीर। पनीर से ना ये जो नाश्ता है ना इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है फ्रेंड्स। पनीर से ना बच्चों को ना पनीर तो बहुत ही पसंद आता है, तो पनीर से और भी टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होगा ये। तो इसी तरह से ना सबके ऊपर यहाँ पे मैंने पनीर डाल दिया है। तो मैं ना दो तरीके से आपको ये नाश्ता बनाना बताऊंगी। तो एक तरीका तो ये है जो मैंने इस तरह से बना रही हूँ मैं, छोटी छोटी टिक्की टाइप में। छोटी छोटी जब बनाते हैं ना तो बच्चों को ना ये जो छोटी चीज़ें होती है ना जिस तरह से मैं बना रही हूँ उस तरह से ना छोटे बच्चों को ना बहुत ही पसंद आता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से पनीर लगा दिया है। अब इसके ऊपर ना थोड़ा सा ये बैटर है जो बना के रखा था दाल वाला, वो इसके ऊपर और डाल देंगे। हल्का हल्का सा ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो ज़्यादा मोटा हो जाएगा ना नाश्ता तो वो सिकेगा नहीं फिर। तो यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा थोड़ा बैटर डालेंगे इसके ऊपर और इस तरह से डाल के ना इसे फैला देंगे बैटर को, एकदम अच्छे से कोट कर देंगे पनीर को।
तो यहाँ पे सारे नाश्ते के ऊपर मैंने हल्का सा बैटर लगा दिया है इस तरह से और फैला देंगे। तो यहाँ पे देखिए एक तरफ से अपना जो नाश्ता था वो सिक गया है तो इसे पलट देंगे। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया नाश्ते के ऊपर, दिखने में भी फ्रेंड्स कितना प्यारा लग रहा है नाश्ता। एकदम कुरकुरा सा सेक लेंगे इसे दोनों साइड से और एकदम बढ़िया सा नाश्ता बनके तैयार होगा फ्रेंड्स। बिल्कुल लो फ्लेम पे ही सेकेंगे इसे, हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स कितना प्यारा अपना नाश्ता सेक के रेडी हो गया है। नाश्ता सिक गया है तो अब इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अब मैं दूसरी तरह से आपको बनाना बता रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे पैन के अंदर एक चम्मच तेल डाल दिया है, तिल डाल देंगे और तिल के बाद में ना एक कड़छी भर के यहाँ पे बैटर की डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने बैटर डाल दिया है। अब ना बैटर को बिल्कुल पतला पतला सा फैला लेंगे। तो इस तरह से ना देखिए सारे बैटर को मैंने फैला दिया है और देखिए एक तरफ से ये सिक गया है तो इसे पलट देंगे। तो इस तरह से भी आप दूसरी तरह से भी बना सकते हो फ्रेंड्स। तो ये कैसे भी बनाओगे ना आप नाश्ता, ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। तो यहाँ पे ना दूसरी तरफ से भी हल्का सा मैंने सेक लिया है, वापस से इसे पलट के और इसके ऊपर डाल देंगे पनीर इस तरह से। तो यहाँ पे पनीर डालने के बाद में देखिए अच्छे से सिक गया है तो इसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से। और फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ते की recipe है, सभी को ना बहुत ही पसंद आएगा इस तरह का नाश्ता। ये देखिए सिक गया है तो अब इसे निकाल लेंगे और इसी तरह से ना सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए कितना कुरकुरा सा नाश्ता बन के तैयार हुआ है और अंदर तक एकदम सिका हुआ है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया सिक के तैयार हुआ है, एकदम परफेक्ट सिका है। तो यहाँ पे देखिए दूसरा वाला भी एकदम बढ़िया से सिक के तैयार हुआ है और ये ना खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। हेल्दी रास्ते की recipe है फ्रेंड्स, आप भी ज़रूर इस तरह से बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार होता है।